हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics and BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर higher Mathematics पूछा जाता है, हमारा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। स्टूडेंट, मैंने Vector Calculus 2.0 स्टार्ट किया है जहां पर मैंने कुछ बेसिक कंसेप्ट्स पढ़ाए हैं, तो आप IT पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं Gradient के अंदर जो Normal Vector होता है और नॉर्मल यूनिट वेक्टर होता है, और अगर हमारे पास दो सरफेसेस दे रखी उन दोनों के बीच में जो एंगल है वो Gradient की हेल्प से हम कैसे निकाल सकते हैं, यार ये सब मैं आपको बताने वाला हूं। तो सुन देखिए, सो सुन बात करेंगे सबसे पहले Unit Normal Vector के बारे में। इसमें अगर हमारे पास कोई भी सरफेस दे रखा है और आपको उसका Unit Normal Vector निकालना, तो सबसे पहले हम Normal Vector निकालेंगे। इसमें Normal Vector को हम एन से डिनोट करते हैं, एन वेक्टर से डिनोट करते हैं। अगर हमारे पास ये कोई सरफेस दे रखा है तो इसका Gradient निकाल दीजिए। सो सुन ये हमारे पास क्या आएगा, इसका Normal Vector आएगा। अगर हमें इसका Unit Normal Vector निकालना तो हमें क्या करना पड़ेगा, सुनिए आएगा n vector divided by mod of n vector आ जाएगा। मतलब ये आएगा हमारे पास gradient of f divided by mod of grad f. सुन ये हमारे पास क्या आएगा, इसका वैल्यू आएगा, राइट। तो यही कंसेप्ट हमें लगाना है। मैं आपके सामने एक एग्जांपल देने की कोशिश करता हूं कि अगर हमारे पास ये कोई सरफेस दे रखा है और आपको बोला जा रहा है कि इस पॉइंट पर इसका Unit Normal Vector क्या होगा, तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सुन इसका Gradient निकालना पड़ेगा। तो हम जानते हैं ग्रेड ऑफ फाई क्या होता है, तो Gradient ऑफ फाई हमारे पास ये होता है सुन डेल फाई, और डेल फाई का मतलब होता है i del by del x, j del by del y and k del by del z हो जाएगा, यहाँ पे इंटू फाई आ जाएगा। इसमें ये फाई अंदर की तरफ मल्टीप्लाई आएगा तो i del phi by del x, j del phi by del y and k del phi by del z हो जाएगा। इसमें जो फाई है उसको x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करिए, तो उसका x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो 2x आएगा, तो ये आएगा 2xi। इसमें फाई को y के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करिए यहाँ पे तो 2y आएगा, तो ये आएगा हमारे पास 2yj, and phi को z के रेस्पेक्ट में करिए तो माइनस वन आएगा, तो माइनस का k हो जाएगा। इसमें ये हमारे पास ग्रेड फाई आ गया। अब हमें इस पॉइंट पर निकालना है, तो सुनिए यहाँ पे क्या आएगा, gradient of phi at point हमारे पास दे रखा है one comma two comma three is equal to हमारे पास यहाँ पे क्या, जहां पर भी x है वहां पे वन रख दीजिए तो टू आई हो जाएगा, जहां पर भी y है वहां पे टू रखिए तो ये आएगा फोर जे एंड इसमें ये आएगा माइनस का थ्री के। अब ये तो हमारे पास आ गया सुन इसका Normal Vector. अब हमें निकालना है इसका Unit Normal Vector, तो वही सेम आएगा सुन n vector divided by mod of n vector आ जाएगा। तो सुन ये आएगा हमारे पास two i plus four j minus का के एंड अंडर रूट ऑफ ये आएगा हमारे पास फोर प्लस सिक्सटीन माइनस का प्लस का वन हो जाएगा, सॉरी। तो सुन ये हमारे पास आएगा two i plus four j minus का k divided by root twenty one. सुनिए आता। अब आपसे पूछा जाता है कि जैसे मैंने लास्ट क्लास में आपको डायरेक्शन डेरिवेटिव के बारे में बताया था, तो मैक्सिमम डायरेक्शन डेरिवेटिव क्या होता है, खुद का खुद की डायरेक्शन में, है ना। और अल्टीमेटली ये जो हमारे पास ग्रेड आता है, ग्रेड ये जो हमारे पास Normal Vector आता है ये क्या होता है, जो भी आपको सरफेस दे रखा है उसका Gradient है ना। तो अगर मुझे इसका यहाँ पे डायरेक्शन डेरिवेटिव मैक्सिमम निकालना है, डायरेक्शन डेरिवेटिव का वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो इससे प्रीवियस वीडियो था, आप आई पे जाके देख लीजिए, तो वहां पे मैंने बताया था और मैंने आपको बोला था कि मैक्सिमम डायरेक्शन डेरिवेटिव में निकालना है, तो ये हमारे पास Gradient है, है ना, और इसका ग्रेड फाई निकालेंगे एंड then जो भी हमारे पास डायरेक्शन दे रखी है उसका यूनिट वेक्टर। तो डायरेक्शन हमारे पास क्या होगी, क्योंकि मैक्सिमम डायरेक्शन डेरिवेटिव जो होता है वो खुद की डायरेक्शन होता है, मतलब इसी के डायरेक्शन आएगा, तो इसी का Gradient निकाल के यूनिट वेक्टर लेंगे। तो भैया इसी का Gradient निकाल के यूनिट वेक्टर लेने का मतलब क्या होता है, Unit Normal Vector, राइट। इसमें Unit Normal Vector की डायरेक्शन में जब हम डायरेक्शन डेरिवेटिव निकालते हैं तो यार वो हमारे पास मैक्सिमम डायरेक्शनल डेरिवेटिव कहलाता है, और वही होता है जो मैंने आपको पहले समझाया, नया कुछ नहीं, बस एक कंसेप्ट याद रखने की जरूरत है। सुन आगे बढ़ते हैं। सो सो नेक्स्ट बात करेंगे Angle between two surfaces. अगर हमारे पास दो सरफेसेस दे रखी है और उसका कोई पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन दे रखा है और आपको यह पता लगाना है कि उस पॉइंट पर उन दोनों सरफेस के बीच में क्या एंगल होगा, तो सुनो हम आराम से निकाल सकते हैं। यहाँ पे फार्मूला होता है cos theta is equal to grad f dot grad phi divided by mod of grad f mod of grad phi होता है। सुन यहाँ पे देखा जाए तो जो भी हमारे पास यहाँ पे सरफेसेस दे रखी उन दोनों का यूनिट वेक्टर निकाल के डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे तो उससे भी हम एंगल निकाल सकते हैं। सुन ये इसका Unit Normal Vector है और ये इसका Unit Normal Vector है, दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे तो भी हमारे पास यहाँ पे एंगल निकल सकता है, बात वो की वही है, राइट। तो सुन यहाँ पे एक बार कंडीशन आती है, कभी कभी हमारे पास यहाँ पे ऑर्थोगोनलिटी वाला कंडीशन आ जाता है कि अगर दोनों के बीच में एंगल हमारा 90 डिग्री आ रहा है तो क्या कंडीशन होगी। तो अगर हम बात करें कॉस 90 की तो कॉस 90 हमारे पास जीरो हो जाएगा और ये हमारे पास जीरो में चला जाएगा। तो grad f dot grad phi की वैल्यू अगर जीरो आ रही है, दो सरफेस के Gradient का डॉट प्रोडक्ट अगर जीरो आता है तो उन दोनों के बीच में जो एंगल होता है वो हमेशा क्या होता है, सो 90 डिग्री होता है या फिर ऑर्थोगोनल होता है। ये आपको ध्यान देने की जरूरत है, इसमें बेस्ट भी क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है। सो एग्जांपल है तो एग्जांपल को समझने की कोशिश करते हैं। ये हमारे पास दो सरफेसेस दे रखी है और इस पॉइंट पर आपको यहाँ पे क्या करना है, सुन इसका एंगल निकालना। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले को पहले वाले को एफ मान लीजिए, तो हम इसका करते हैं Gradient ऑफ एफ निकालना, राइट। अब मैं सीधा बताऊंगा इसमें Gradient ऑफ क्या करते हैं, इसका एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इनटू आई। अब आप बोलोगे सर ये फंक्शन है तो क्या होगा, बेटा हम जब भी हमारे पास कोई भी फंक्शन दे रखा है तो उसको सभी टर्म को एक साथ ले लीजिए, है ना। तो ये माइनस नाइन, इस ये हमारे पास एफ हो जाएगा, राइट। अब इस एफ को एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इनटू आई करिए तो ये आएगा टू एक्स आई, इसको वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इनटू जे करिए, इसको इसको जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इनटू के करिए, राइट। अब इसमें जो भी हमारे पास पॉइंट दे रखा है वो पॉइंट भी इसके अंदर रख दीजिए, तो ये आएगा Gradient ऑफ एफ और पॉइंट हमारे पास दे रखा है two comma minus one comma two. बेटा जैसे ही पॉइंट रखेंगे तो ये आएगा four i minus two j plus का फोर के हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे जी के बारे में, इस दूसरे वाले फंक्शन को जी मान लीजिए तो इसका ग्रेड जी निकालेंगे। अब मैं आपको बता रहा हूं यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, इसका जी हो जाएगा, इसका अगेन एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू आई तो टू एक्स इंटू आई हो जाएगा। अगेन यहाँ पे वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो टू वाई इंटू जे, बेटा पूरे का वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव ना, तो भैया ये तो जीरो हो जाएंगे, खाली इसी का होगा। अब पूरे का जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो माइनस वन आएगा, तो यार क्या आ जाएगा सुन माइनस किया जाएगा, राइट। अब इस जो भी हमारे पास पॉइंट दे रखा है वो पॉइंट इसके अंदर रख दीजिए, तो टू माइनस वन एंड टू रखेंगे तो बेटा ये आएगा हमारे पास फोर आई एंड माइनस का टू जे माइनस का के। अब हम जानते हैं इसका एंगल निकालना, तो यार cos theta is equal to क्या होता है बेटा, grad of f dot Grad of g divided by mod of grad f, है ना, and mod of grad g, right. तो ये सुन, ये हमारे पास क्या आएगा, इसकी वैल्यू रख देंगे हम, है ना। तो बेटा यहाँ पे ग्रेड एफ हमारे पास कितना रहा है यार, ये आ रहा है four i minus two j plus का फोर के, है ना, डॉट सुन ये आएगा हमारे पास फोर आई, अगेन ये हमारे पास फोर आई आ रहा, माइनस का टू जे माइनस का के, बेटा इसकी वैल्यू रखी। अब इसका हम निकालेंगे मोड, तो ये आएगा sixteen plus four plus sixteen, इसमें इसका निकालेंगे तो sixteen plus four plus one, right. जब इसका डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे तो I dot I one होता है तो सिक्सटीन हो जाएगा, इसमें जे डॉट जे वन होता है तो ये फोर हो जाएगा, इसमें के डॉट के वन हो जाएगा तो माइनस का फोर डिवाइडेड बाई यहाँ से हमारे पास सोलह और चार बीस और थर्टी सिक्स, तो सुनिए सिक्स हो जाएगा, है ना भाई, रूट थर्टी सिक्स सिक्स हो जाएगा, एंड ये हमारे पास रूट ट्वेंटी वन हो जाएगा। बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो फोर से फोर कैंसिल, यहाँ से कैंसिल करेंगे तो सुन eight three root twenty one, सुन ये हमारे पास क्या आएगा, इसका एंगल आ जाएगा, राइट। तो theta is equal to cos inverse आप इस तरह से लिख सकते हैं। तो यार ये ऐसे एंगल निकालते हैं हम, राइट। आगे बढ़ते हैं सुन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे बोला जा रहा है कि find unit normal vector of this surface at this point. तो सुन, जिसका भी Unit Normal Vector निकालना, पहले हम क्या करेंगे, सुन उसको एफ मान लीजिए। तो यार इसका जो एफ मानेंगे तो बेटा ये आएगा हमारे पास x y cube z square minus f. सुन सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका Normal Vector निकालेंगे, राइट। तो ये क्या आएगा, सुन ये आएगा हमारे पास ग्रेड ऑफ एफ, है ना। ग्रेड ऑफ एफ का मतलब होता है डेल एफ। हम क्या करते हैं सुन, पूरे का एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू आई। तो जब एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो यार ये आ जाएगा हमारे पास y cube z square into i. अब पूरे का वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू जे, तो बेटा यार वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो three x y square z square into j आ जाएगा। पूरे का जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू के, तो ये आएगा two x y square z आ जाएगा, right, y cube z sorry, है ना। अब सुनिए पॉइंट रख दीजिए। तो बेटा यहाँ पे क्या करेंगे, ये आएगा Gradient ऑफ एफ और जो भी हमारे पास पॉइंट दे रखा है that is minus one minus one and two. बेटा जहां पर भी एक्स है वाई है वहां पे माइनस वन माइनस वन रखना है और जेड की जगह टू रखना, टू रखेंगे तो फोर एंड माइनस, तो सुनिए आएगा माइनस का फोर आई, सुनिए रखेंगे तो ये आएगा वन और ये चार और माइनस का बारह इंटू जे हो जाएगा। सुनिए रखेंगे तो एक्स की जगह माइनस आएगा एंड ये वाई की जगह भी माइनस आएगा, तो सुनिए प्लस का टू के हो जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी, है ना। सो सो नेक्स्ट अब पॉइंट यहाँ रखेंगे तो जहां पर भी z है वहां पे हम टू रखेंगे और ये माइनस है और ये माइनस होता है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा क्योंकि वाई क्यूब है तो ये हो जाएगा, तो सुनिए हो जाएगा हमारे पास फोर के हो जाएगा, क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, ये तो हमारे पास Normal Vector आ गया, अब Unit Normal Vector निकालना, तो सुनिए normal vector upon mod of normal vector आएगा, तो सुनिए आएगा माइनस का फोर आई माइनस का ट्वेल्व जे प्लस का फोर के डिवाइडेड बाय सुन अंडर रूट ऑफ यहाँ पे क्या आएगा सोलह प्लस एक सौ चौवालीस प्लस का सोलह आ जाएगा, राइट। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इसमें यहाँ से माइनस फोर कॉमन निकाल लेते हैं तो ये आएगा i plus three j minus का के आ जाएगा डिवाइडेड बाय यहाँ से सोलह कॉमन आ रहा है, देखो सोलह सोलह, तो सोलह कॉमन आएगा तो बाहर आएगा अंडर रूट चार, तो ये आएगा हमारे पास वन और ये आएगा नौ प्लस एक आ जाएगा, चार से चार कैंसिल करेंगे तो माइनस का आई प्लस आ, ये आएगा थ्री जे माइनस का k divided by root eleven. सुन ये हमारे पास क्या आएगा, इसका Unit Normal Vector आएगा। तो इस तरह से इसको बहुत इजीली यहाँ पे हम कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the constant A and B so that the surface this will be orthogonal to this surface, right. एक तो मैं बताना चाह रहा हूं कि ये इससे क्या है, ऑर्थोगोनल आपको दे रखा है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सुन ए और बी की वैल्यू निकालना। तो मैं आपको एक चीज बताना चाह रहा हूं कि जब भी हमारे पास ऑर्थोगोनल है, मतलब ऑब्वियसली कहीं ना कहीं एंगल हमारे पास क्या बन रहा है, 90 डिग्री का बन रहा है, और स्टूडेंट इस पॉइंट पर ये एक दूसरे के क्या आ रहे हैं स्टूडेंट, ऑर्थोगोनल आ रहे हैं ना। तो यार मैं अगर इस सरफेस को ले लूं x square y plus z cube is equal to four, और इस वाले को मैं ये ले लेता हूं ए एक्स स्क्वायर माइनस का b y z is equal to a plus two into into x, right. अब हम जानते हैं कि ये जो पॉइंट है ये इसको और इसको दोनों को क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। पहले तो हम सेटिस्फाई कराएंगे, है ना, फिर उसके बाद बात करेंगे हम इसके यहाँ पे ऑर्थोगोनलिटी वाला कंसेप्ट यूज करके। देखो ये इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है और इसको भी करेगा, राइट। जब इसको सेटिस्फाई कराएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली किसी न किसी पॉइंट पर एंगल बन रहा है, तो ऑब्वियसली वो पॉइंट हमारे पास गिवन है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको करेंगे। तो eight one comma minus one comma two, तो बेटा यहाँ पे हम करते हैं इसको सेटिस्फाई, है ना। तो जहां पर भी एक्स है वहां पे रखेंगे वन, तो ये ए आ जाएगा, सुनिए माइनस का और ये, तो ये आएगा हमारे पास प्लस का टू बी आ जाएगा इज इक्वल टू, सुन ये आएगा हमारे पास ए प्लस टू आ जाएगा, क्लियर, क्योंकि ये एक्स है। सुन ए से कैंसिल हो गया तो यार बी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आ गई, वन आ गई। तो यार बी की वैल्यू तो हमें यहाँ पे मिल गई है, है ना। अब हमें चाहिए ए की वैल्यू। तो यार एक काम करता हूँ मैं, इस जो फंक्शन एफ है इसको थोड़ा सा लिख लेता हूँ, है ना, इसको मैं एफ मान लेता हूँ, तो एफ को थोड़ा इज्जत से लिख लेते हैं। तो ये आएगा हमारे पास ए एक्स स्क्वायर, बेटा बी की वैल्यू तो मिलेगी, तो माइनस का वाई जेड ले लो, माइनस का ये आएगा a plus two into x, और इस वाले को जी मान लो, है ना, तो इसको मैं जी मान लेता हूं। तो यार इसको जी लिखूंगा तो ये आएगा four x square y plus z cube minus का फोर। अब हम जानते हैं कि अगर दो हमारे पास यहाँ पे सरफेसेस एक दूसरे के ऑर्थोगोनल होती है तो उनके Gradient का डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है, याद है ना, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि इसका जो कॉस थीटा होता है यार वो होता है हमारे पास ग्रेड ऑफ एफ, है ना, dot grad of g divided by mod of grad f, है ना, and mod of grad g, ये हमारे पास फार्मूला होता है। और अगर ये 90 डिग्री है तो कॉस 90 क्या आ जाएगा जीरो, और ये मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास जो कंडीशन बनेगी वो क्या बनेगी बेटा, gradient of f dot gradient of g, right, is equal to zero. पर हमें यहाँ पे ग्रेड एफ और ग्रेड जी निकालना पड़ेगा और उस पॉइंट पे निकालना पड़ेगा, राइट। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले ग्रेड एफ मैं यहाँ निकाल देता हूँ, ग्रेड एफ, है ना, तो Gradient ऑफ एफ निकालते हैं ना। तो बेटा Gradient ऑफ एफ कैसे निकालेंगे, इस पूरे का derivative with respect to x into i. तो बेटा एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास टू ए एक्स, है ना, और यहाँ तो आएगा नहीं, इस नहीं आएगा माइनस का ए प्लस टू, है ना, इंटू आई आ जाएगा, राइट, है ना। पूरे का वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू जे, तो वाई के रेस्पेक्ट में तो ये माइनस का जेड आ जाएगा ना, तो माइनस का जेड जे, और पूरे का जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू के, तो यार आएगा माइनस का वाई के, राइट। अब ये पॉइंट रख दीजिए, है ना, तो सुनिए आएगा हमारे पास Gradient ऑफ एफ, और पॉइंट हमारे पास दे रखे हैं सुन वन माइनस वन एंड टू, तो बेटा ये पॉइंट रखेंगे, तो जहां पर भी एक्स है वहां तो वन रख रहे हैं, तो यार ये टू ए आएगा, टू ए माइनस ए, तो ए से कैंसिल, तो सुनिए आएगा a minus two into i, ये सुनिए रखेंगे जे की जगह, तो ये आएगा माइनस का टू जे, और यहाँ पे y की जगह रखेंगे तो ये आएगा प्लस का k आ जाएगा, राइट। तो सुन ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई ग्रेड फाइव के ना, तो ग्रेड एफ को हम रख ही देते हैं यहाँ पे। तो बेटा ये कितना आएगा, ये आएगा a minus two into I, है ना, एंड माइनस का टू जे एंड प्लस का के, ये आ जाएगा एन डॉट। अब अब ग्रेड जी निकालते हैं, है ना, तो ग्रेड जी मैं यहाँ लिख देता हूँ, चलो Gradient ऑफ जी मैं यहाँ लिख, चलो यहीं कर देते हैं, बेटर है ना। तो Gradient ऑफ जी निकालते हैं, क्लियर है। तो बेटा क्या होगा, इसका एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू आई, तो बेटा जब एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे तो ये आएगा हमारे पास एट एक्स वाई इंटू आई, है ना। इसका नेक्स्ट वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू जे, तो यार ये आएगा हमारे पास फोर एक्स स्क्वायर जे आ जाएगा। नाउ इस पूरे का जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू के, तो यार ये आएगा थ्री जेड स्क्वायर के। अब पॉइंट रख दीजिए, है ना, तो सबसे पहले हम यहाँ पे पॉइंट रखेंगे वन माइनस वन टू, है ना, तो ये आएगा हमारे पास gradient of g at one comma minus one comma two, right. तो बेटा रखेंगे तो वन माइनस वन रखेंगे तो ये माइनस का एट आई आएगा। नाउ यहाँ रखेंगे तो सुनिए आएगा फोर जे, और यहाँ रखेंगे तो ये आएगा चार तिया बारह, ट्वेल्व के आ जाएगा, राइट। तो ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे तो सुनिए आएगा माइनस का एट आई प्लस का फोर जे प्लस का twelve k is equal to zero. Soon I dot I one होता तो माइनस का आठ ए माइनस टू हो जाएगा, एंड जे डॉट जे भी वन होता तो माइनस का एट हो जाएगा, के डॉट के भी वन हो जाएगा, तो ये आएगा सुनिए अब, है ना। तो सुनिए आएगा हमारे पास बारह में से आठ गया तो चार, है ना, तो ये आएगा माइनस का आठ ए एंड प्लस का सिक्सटीन, है ना, प्लस का सिक्सटीन आ रहा है, एंड इसमें माइनस आठ में से गया तो I think ये हमारे पास प्लस का चार हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। तो इसमें माइनस का eight a is equal to ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी। सो यार ए इज इक्वल टू ये आएगा माइनस का twenty upon eight, minus minus तो प्लस ही कर दो इसको, बेटर है, है ना। तो ये आएगा चार से कैंसिल करेंगे तो पाँच बाय दो। सुन ये हमारे पास ए की वैल्यू आ जाएगी और बी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, सुन वन आ जाएगी। तो यार इस तरह से इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। इस मेथड भी मैंने बता रखा है, इसको भी आप देख के यहाँ पे कर सकते हैं, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। सुन सो नेक्स्ट देखिए, find the directional derivative of this surface at this point in the direction of normal vector, है ना। तो सुन यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो भी आपके पास यहाँ पे डायरेक्शन डेरिवेटिव निकालना है वो आपको इस सरफेस की Unit Normal Vector की डायरेक्शन में निकालना है, है ना। तो भाई जो आपको ए चाहिए ना, जिस जिस डायरेक्शन में निकाल, देखो अल्टीमेटली मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि यार डायरेक्शन डेरिवेटिव हमारे पास होता क्या है। तो यार डायरेक्शन डेरिवेटिव हमारे पास ये होता है ग्रेड फाई एंड डॉट जो भी हमारे पास दे रखा है उसका यूनिट वेक्टर, जिस डायरेक्शन में हमें निकालना उसका यूनिट वेक्टर, राइट। तो यार ये हमारे पास फाई है। अब बेटा इसका हमें क्या करना है, Unit Normal Vector निकालना है ना, और उसका जो भी हमारे पास वैल्यू होगी उसको यहाँ रखेंगे तो यार आएगा। मैं एक काम करता हूँ, इसको बेटर है कि इसको मैं एन कैप रख देता हूँ ताकि आपको समझ में आएगा ना, क्योंकि ये Unit Normal Vector की डायरेक्शन है, क्लियर है। तो सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो शाई है इसका हम क्या करेंगे, Gradient निकालेंगे, क्लियर है। तो सबसे हम क्या करेंगे, इसका Gradient निकालेंगे तो बेटा इसका Gradient ही आएगा, है ना। और इस Gradient के अंदर जब वही अल्टीमेटली क्या करेंगे, पूरे का एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू आई, पूरे का वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू जे, पूरे का जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू के, ये वैल्यू आ जाएगी। अब इसके अंदर ये पॉइंट रख दीजिए, जब पॉइंट रखेंगे तो ये आ जाएगा बेटा, है ना। तो यार ये तो हमारे पास ही आ गया। अब हमें क्या चाहिए, जो फाई है इसका Gradient चाहिए, है ना। तो यार मैं सीधा रख देता हूं, है ना। सबसे पहले इस फाई का Gradient निकाल लेते हैं ना। तो यार हम क्या करेंगे, ग्रेड ऑफ फाई निकालेंगे, क्लियर। तो ग्रेड ऑफ फाई क्या होता है बेटा, पूरे का एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू आई, तो यार आएगा वाई स्क्वायर इंटू वाई, पूरे का वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू जे, तो टू एक्स वाई है ना plus z square into j आ जाएगा, है ना। पूरे का जेड के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव इंटू के, तो ये आएगा two y z into k आ जाएगा। बेटा पॉइंट रख दीजिए, है ना, तो Gradient ऑफ फाइव और पॉइंट हमारे पास दे रखा minus one comma two comma one, है ना, तो यार रखेंगे तो ये आएगा फोर आई, है ना, एंड सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा एक्स और वाई, तो माइनस का फोर एंड प्लस का वन इंटू जे आ जाएगा, है ना, है ना, प्लस का वन इंटू जे आ जाएगा, सॉरी। एंड सुन यहाँ पे वाई और जेड टू, तो ये आएगा हमारे पास फोर के। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो four I and I think ये माइनस का थ्री जे आएगा प्लस का फोर के आएगा। सो सुन हमारे पास यहाँ पे ये Unit Normal Vector निकल गया है, है ना, तो हम यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालेंगे। तो नाउ डायरेक्शन डेरिवेटिव देखिए आप, तो ये आ रही आएगा हमारे पास फोर आई माइनस का थ्री जे प्लस का फोर के एंड डॉट, इसमें यहाँ पे एन के पाएगा, तो इसका हमें यूनिट ले रहा है। तो सबसे पहले हम देखेंगे तो ये आएगा जीरो आई माइनस का फोर जे माइनस का के अंडर रूट ऑफ ये आएगा जीरो प्लस सोलह प्लस एक आ जाएगा। हम जानते हैं सुन आई डॉट आई वन होता है, जे डॉट जे हमारे पास ट्वेल्व आ जाएगा, सुन के डॉट के हमारे पास ये आ जाएगा, डिवाइडेड बाय नीचे रूट सेवनटीन हो जाएगा। तो यार यहाँ पे हमारे पास आएगा एट बाय रूट सेवनटीन, सुन ये इसके डायरेक्शन डेरिवेटिव की वैल्यू आएगी। तो यार इस तरह से बहुत ईजिली इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। सो सुन thank you so much watching me. और कैसा लगा आपको कंटेंट प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपने Vector Calculus के मेरे पुराने वीडियोस नहीं देखे तो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। अगर आप C S I R NET, GATE और iit jam एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आप अपनी शॉर्ट ट्रिक्स को बहुत अच्छा करना चाह रहे हैं, यार यहाँ जाके पूरी की पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.